हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना अगर जो आपको अच्छे लेगा कि जो लोग डाउन से पहले किसी भी कंट्री से अपने घर पे चुटी गए तो उनका क्या होगा बीटिक है तो काफी सारे कमेंट थे इस टोपिक के और वीडियो करते हैं तो भई आज का दिन है डेट है आज चे तरिक है और दिन आज बुद्वार है कि अभी इवनिंग का टाइम है मेरा पूरा दिन आज हैसे ही निकल गया सबसे पहले बदाता हूं मतलब सोने में निकल गया पेर भाई के साथ कुछ समान करी दया था वो गयी चला गया मेरा पूरा टाइम और così Na अभी मिला मेंडिक हाना बनाया कपड चुनटकर वो तकि अब मैंदी इस को काफित काने चलो घ्रियो और सफलीड गया डिए और ये कि बिता गार तॉपकर जो में आप लोगगों बताएं आहां म एस बिता के उपर मद्धित जो अपने घर पर होगा तो क्या होगा आप लोगों डीटेल में बताता हूं कि दुबई कोर्मिट ने जो रूल ओपन किया है कि जो आप छूटी पे गई हुआ है वो 6 मन तक रह सकते हैं तो पहले भी था कि छे महीने के पहले आप लोगों ने वापस आना था मेंस आप पांच मह आप ने विजा लेकर आना पड़ेगा अभी तक कोई सिच्वेशन या कोई रूल अभी तक ओपन नहीं किया गया है कि जो छुट्टी पे गई हुए थे यह जिनके वर्क परमिट आज चुके थे विजिट विजा चुके थे और पैसे दे चुके थे ओ लोग ठीक है और उन अभी पैसा भी रिटन कैसे होगा मैं कुछ नहीं बोलतकता होगा या नहीं होगा ठीक है क्योंकि यार वो वीजा प्रोवाइड कर चुके हैं वीजा आपके पास में आ चुका है और हाँ एडलाइन आपका टिकट वापस करेगी ठीक है वह आपका 100% में 99% को आपका टिकट का पैसा जो है वह वापस करेगी उनको लेके नहीं आई रिटन कर देती है ठीक है लेकिन जो छुट्टी के हुए थे उनका कुछ का टिकट आने जाने का टिकट रखते हैं वह आने सकते हैं जैसे सिच्वेशन इतने कि इधर कभी सही नहीं होगा अभी आने का तो कोई प्ल कर रहे हैं दिरे-दिरे करके ना की एकदम लोग जो इंदर से जाना चाते हैं उनके लिए एक ओनलाइन एप्लिकेशन बनाई हुई है दुबई गोर्मिट ने उधर जा कि आप अपना फोम सब्मीट कर सकते हो और जैसे आपके पास कोल आएगी उसके बाद आपका नंबर कराएगा ऐसा नहीं कि आपने इधर से किया आपको जैसे पहले अमेरे को आज आज मेरा प्लैन हुआ कि मेरे को कल जाना है मैं अभी टिकट कराएगा और चला जाएगा अभी ऐसा नहीं है पहले आपने फोम समिट करना पड़ेगा उसके बाद आपको MBC से कोल आएगी और आपने टिकट लेना है उसके बाद जाना है ठीक है बट जो गए हुए थे इंडिया या इंडिया पाकिस्तान जो भी छुटी पर उनका आने का भी कोई भी चांस नहीं है ठीक है अभी तक ठीक है इससे आगे का मेरे को पता नहीं जैसे भी अपडेट आता रहेगा आप लोग के साथ में शेर करते होंगा तो भाए भी जिदार ओ उधर ही रहो और वीजे का कोई कंडिशन नहीं है किसी का विए मेरे साथ के एक फ्रेंड थ इसको साड़े दीन महीने करीबन हो गया तो साड़े धाय महीने के बाद उसको ऑटमेटिक ली कैंसिल हो जाएगा वीजा उसके बाद क्या आओ को कोई पता नहीं ठीक है लेकिन उसका भी गुदभई गोवर्मेट कुछ ना कुछ सॉलूशन करेगी जो भी होता है ठीक है ज समझो ऐसे रस्से पर लटके होएं कब कमपणी बोल दे कि भई यॉर्ट टर्मिनेट कि अभी जाओ बस काम घगदम थीक है ना कमपणी आपको टर्मिनेट कर रही है या कमपनी अपस काम नहीं अभी कुछ पदा नहीं है ठीक है अभी किसी भी यह बोलना बस इधर रस्ती नहीं है श्केसक है खुए है कब थीक है तो अभी जोगत किसी का कुछ पदा नहीं है ठीक मेरे को आपनी जोब का अब मेरे पता नहीं है कब कंपनी बोलते के बाई जाओ रूम बे बैटो बाई जॉब की आलत बाई एक तम यह समझो खलास है ठीक है ना अच्छे दिन आएंगे फिर आएंगे दुबारा लोटके यह पूरे दिन सर्वाइब करने पड़ेंगे बस यहीति आप लोगों के साथ में सेर करने की तो अभी तक तो कोई नहीं है अभी वह अपने घर पर रहें उधर ही रहें हाँ अगर जो आपका विजा एक्स्पायर हो जादा है 6 मन्त के बाद आप लोग रहे लेते हैं साइध आपके कंपनी आपको दुबारा विजा भेज दे अगर जो आपके कंपनी आपको जैसा भी होता है आप लोगों के साथ में शेयर करते रहेंगे और कि क्या मौल सकते हैं रजी ठीक है और ओके बाबाई अपना दयान रखे अपने फामली का दयान रखें बाबाई